पिछले एपिसोड में हाओ चेन ने लेवल एट वाले डीमन का सामना करने के लिए अपने बाकी टीममेट्स को भी यहाँ पर बुला लिया था और अब इस तरह से वे सभी एक साथ में मिलकर उसका सामना करने के लिए रेडी हो गए थे। जिसके बाद हम देखते हैं कि इस बात से वो डीमन काफी हैरान हो गया होता है, लेकिन आखिरकार अब वो इसके बारे में कुछ कर भी नहीं सकता था। तभी इसी बीच हम देखते हैं कि वे सभी अपने अपने पावर का यूज करके इसके ऊपर अटैक करने लगते हैं, जिसे देख वो डीमन भी अपनी जान बचाने के लिए वहाँ से भागने लगा था। लेकिन तभी इसी वक्त हम देखते हैं कि हानियू सामने से आकर उसे घेर लेता है, जिसके बाद वो डीमन कहने लगता है कि मैं तो यहाँ पर इतने शानदार तरीके से आया था, लेकिन आखिरकार इसके बाद भी ऐसा कैसे हो सकता है कि मैं इनके सामने कुछ नहीं कर पा रहा। तभी हम देखते हैं कि लिनसिन भी अपने पावर का यूज करके उसे यहाँ से भागने से रोक देता है, जिसके बाद मौका पाकर बाकी लोग भी इसके ऊपर अटैक करने लगे थे और इस तरह से वे इसे इंजर्ड करना स्टार्ट कर देते हैं। लेकिन अब इसके वजह से वो डीमन भी इनके ऊपर काफी गुस्सा हो गया होता है और इसके बाद वो सीधे चेन के ऊपर अटैक करने के लिए चला गया था, क्योंकि वो समझ गया होता है कि चेन इन सभी में से सबसे वीक है। लेकिन तभी हम देखते हैं कि चेन भी इसका सामना करने के लिए पूरी तरह से रेडी हो गई थी और फिर वो मैकडल से अपनी पावर को दिखाने के लिए कहती है। तब इसकी बात सुनकर मैकडल भी पूरी तरह से इसके लिए रेडी हो गया था और फिर वो तुरंत ही खुद को डीमन ड्रैगन में चेंज कर लेता है। जिसके बाद हम देखते हैं कि अब इस बात से वो डीमन भी काफी हैरान हो गया था और फिर कहने लगता है कि यह तो डीमन एम्परर का हेवन डिफाइंग डिमोनिक ड्रैगन है और अब इसी वजह से वो इसके सामने कुछ करने की हिम्मत नहीं कर पाता। लेकिन तभी उसे पता चलता है कि इसकी ब्रेथ तो असल में बहुत ही वीक है और इसीलिए वो समझ जाता है कि यह डीमन ड्रैगन तो फेक है। अब इसके वजह से हम देखते हैं कि वो इसके ऊपर काफी गुस्सा भी हो गया था और फिर वो इसके ऊपर अटैक करने के लिए भी जाने लगता है। लेकिन तभी इसी वक्त हम देखते हैं कि हानियो अपने ब्लैक डेजर्ट वाले पावर का यूज करके उसे रोक देता है, जिसके वजह से अब वो इसके सामने कुछ भी नहीं कर पाता। इसके बाद हम देखते हैं कि सीमा सियान और वेंग युआन एक साथ में इसके ऊपर अटैक करने के लिए आने लगते हैं, जिसे देख वो डीमन इनसे कहने लगता है क्या सच में तुम्हें लगता है कि तुम इस तरह से मुझे हरा पाओगे, क्योंकि मैं तो असल में टेंथ पिलर डीमन गॉड का उत्तराधिकारी हूँ। इसके अलावा वो अपने लाइटनिंग पावर का यूज करके इन दोनों के ऊपर अटैक भी कर देता है और कहने लगता है मैं अब तुम्हें दिखाऊंगा कि गॉड को गुस्सा दिलाने का अंजाम क्या होता है। इसके बाद हम देखते हैं कि उसने बहुत ही खतरनाक तरीके से अपने लाइटनिंग पावर को एक्टिवेट कर लिया था और फिर इसका यूज करके वो चेन के ऊपर अटैक करने की कोशिश करता है। लेकिन तभी हम देखते हैं कि लिनसिन अपने फायर एलिमेंटल का यूज करके उसे बचा लेता है। इसके अलावा हम देखते हैं कि वो डीमन बाकी लोगों के ऊपर भी अटैक करने लगा था, इसलिए वे सभी भी अपने शील्ड का यूज करके इसके अटैक से खुद को बचाने लगते हैं। लेकिन वहीं हाओ चेन अब इसका सामना करने के लिए पूरी तरह से रेडी हो गया होता है और कहने लगता है मैं भी अब तुम्हें दिखाऊंगा कि किसी की जान लेने का अंजाम क्या होता है। इसके बाद हम देखते हैं कि वो भी अपने पावर का यूज करके डीमन के ऊपर अटैक करता है, लेकिन उस डीमन ने इसके अटैक को बहुत ही आसानी से रोक लिया था।
और कहने लगता है कि क्या इस तरह से तुम मेरे साथ में मज़ाक कर रहे हो। इसके बाद वो फिर से अपने लाइटनिंग पावर का यूज़ करके इनके ऊपर अटैक करने लगता है और कहता है कि तुम जैसे चींटी मेरे सामने कुछ भी नहीं कर पाएँगे। तभी हाओ चेन और उसके साथ ही इसके लाइटनिंग पावर से बचने के लिए अलग अलग डायरेक्शन में भागने लगते हैं, जिसे देख वो डिमन कहने लगता है कि अब तुम इस पावर से बचने के लिए कुछ भी नहीं कर पाओगे। अब इतनी बात कहने के बाद वो और भी खतरनाक तरीके से हाओ चेन के ऊपर अटैक करना स्टार्ट कर देता है, जिसके बाद हम देखते हैं कि हाओ चेन भी किसी तरह से इसके अटैक से खुद को बचाने लगा था और वो इसके लिए यहाँ पर अलग अलग डायरेक्शन में जाने लगता है। तब इसे इस तरह से भागते हुए देख वो डिमन उससे कहने लगता है कि तुम तो अभी कुछ देर पहले मेरे सामने बहुत ही अरोगेंट बनने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन अब तुम्हें क्या हो गया कि तुम इस तरह से अपनी जान बचाने के लिए भागने लगे। वहीं दूसरी तरफ़ हम देखते हैं कि लिन सिन भी अपने फायर एलिमेंटल सील्ड का यूज़ करके उसे बचाने लगा था, लेकिन आखिरकार इसके बाद भी वो डीमन हाओचेन को पकड़ने में कामयाब हो जाता है और फिर वो एक ही बार में अपने बहुत सारे पावर का यूज़ करके इसके ऊपर अटैक भी कर देता है। जिसके बाद हम देखते हैं कि इस बात से हाओचेन के सभी साथी काफ़ी डर गए होते हैं, लेकिन तभी हमें पता चलता है कि हाओचेन को तो इसके अटैक से कुछ भी नहीं हुआ है, क्योंकि मिरेकल स्वॉर्ड उसके लाइटनिंग पावर को अपने अंदर एब्जॉर्ब करने लगा था। तब इसे देख वो डीमन भी इस बात से पूरी तरह हैरान हो गया होता है और उसे भी समझ में नहीं आता कि ये अचानक से उसके साथ में क्या होने लगा। इसके बाद हाओचेन भी अपने पावर का यूज़ करके इसके ऊपर अटैक करने लगता है और कहने लगता है कि मिरेकल स्वॉर्ड की ब्लू रेन लाइट तो इसके लाइटनिंग पावर को अपने अंदर एब्जॉर्ब कर सकती है, जिसके वजह से मैं तो उसके अटैक से बहुत ही आसानी से बच गया। तभी इसी बीच हम देखते हैं कि वो डीमन फिर से इसके ऊपर अटैक करने के लिए रेडी हो गया होता है, लेकिन यह देख अब हाओचेन भी अपने पावर का यूज़ करके उसके ऊपर अटैक करने लगा था और तभी हानियो अपने लाइट ग्रेविटी का यूज़ करके उसे बहुत ही आसानी से कैद कर लेता है। अब इसी बात का फ़ायदा उठाकर वे सभी एक साथ में इसके ऊपर अटैक करने के लिए आने लगे थे, लेकिन इसे देख वो डीमन कहने लगता है, क्या सच में तुम्हें लगता है कि इस तरह से तुम मुझे हर्ट कर पाओगे? और इतनी बात कहने के बाद वो अपने थंडर आर्मर को एक्टिवेट कर लेता है, जिसके वजह से ऐसा लग रहा था कि वह पहले से और भी ज़्यादा ताकतवर हो चुका है। लेकिन इसके बाद भी हम देखते हैं कि हाओचेन इसके ऊपर अटैक करने के लिए आ गया था, जिसके बाद वेंग युआन भी तुरंत अपने सील्ड पावर का यूज़ करके इसके ऊपर अटैक करने लगती है, जिस पर वो डीमन कहने लगता है कि यह पावर तो मेरे सामने कुछ भी नहीं है। लेकिन तभी इसी बीच हम देखते हैं कि बाकी टीममेट्स भी अपने अपने पावर का यूज़ करके इसके ऊपर अटैक करने लगते हैं, जिसके वजह से वो डीमन इनके सामने कुछ भी नहीं कर पाता और फिर वो हैरान होते हुए कहने लगता है कि ऐसा कैसे हो सकता है और वो मेरे थंडर आर्मर के डिफेंस को इतने आसानी से कैसे हरा सकते हैं। वहीं अब हाओचेन भी अपने पावर का यूज़ करके इसके ऊपर अटैक करने के लिए रेडी हो गया था और कहने लगता है कि तुमने यहाँ के गार्डियन को मारकर बिल्कुल भी सही नहीं किया और इसीलिए अब तुम्हें इसकी कीमत अपनी जान देकर चुकानी पड़ेगी। इसके बाद वो अपने डबल ड्रैगन वाले पावर का यूज़ करके इसके ऊपर अटैक कर देता है, जिस पर वो डीमन कहने लगता है कि मैं तो टेंथ पिलर वाले डीमन गॉड का उत्तराधिकारी हूँ और इसीलिए मैं इनके सामने इतने आसानी से कैसे हार सकता हूँ। तब इस पर वेंग युआन उससे कहती है कि अगर तुम कोई उत्तराधिकारी भी हो तो क्या हुआ, और फिर अपने जाइंट सील का यूज करके वो इसके ऊपर अटैक कर देती है। लेकिन तभी हाओ चेन देखता है कि वो डीमन अपने फॉरबिडन स्पेल को यूज करने के लिए रेडी हो गया है और अब इसका यूज करके वो डीमन पिलर को यहाँ पर समन करना चाहता है। लेकिन इसके बाद हम देखते हैं कि वे इसके ऐसे पावर के सामने कुछ भी नहीं कर पा रहे होते और वो डीमन कहने लगता है कि अगर इसके लिए मुझे अपने पूरे कल्टीवेशन को भी सेक्रीफाइस करना पड़े तो कोई भी चिंता नहीं है। लेकिन इसके बाद भी हम देखते हैं कि हाओ चेन इतने आसानी से इसके सामने हार मानने वाला नहीं होता और इसीलिए वो फिर से अपने सभी टीममेट्स के साथ में उसे रोकने के लिए जाने लगता है। लेकिन तभी इसी वक्त हम देखते हैं कि वो गार्डियन यहाँ पर आकर इस डीमन के ऊपर अटैक कर देता है, जिसके वजह से अब वो इसके ताकत के सामने कुछ भी नहीं कर पाता। लेकिन अब इसी के साथ हम देखते हैं कि वो गार्डियन इसके ऊपर काफी गुस्सा हो गया होता है और फिर उसे कहने लगता है कि मेरे ऊपर पीछे से अटैक करने की तुम्हारी हिम्मत कैसे हो गई। और अब इतनी बात कहने के बाद वो इसे बहुत बुरे तरीके से पटकने लगता है। अब इसके वजह से डीमन का लाइटनिंग आर्मर भी डिस्ट्रॉय हो जाता है। लेकिन इसके बाद भी हम देखते हैं कि वो गार्डियन इसके ऊपर लगातार अटैक कर रहा था, जिसे देखते ही लिन सिन चेन की आंखें बंद कर देता है और आखिरकार इस तरह से वो गार्डियन डीमन के ऊपर अटैक करते हुए उसे मार डालता है और इसी के साथ उसने इसके क्राउन को भी पकड़ लिया था। इसके बाद हम देखते हैं कि हाओ चेन इसके बारे में बात करने के लिए गार्डियन के सामने आता है और वो गार्डियन उससे कहता है कहीं मैंने तुम्हें डरा तो नहीं दिया। तब इस पर हाओ चेन उससे कहता है कि सीनियर आप तो मर गए थे। यह सुनकर वो गार्डियन उससे कहता है क्या सच में तुम्हें लगता है कि मुझे मारना इतना आसान है, क्योंकि तुमने जिसे मरते हुए देखा था वह तो केवल मेरा डुप्लीकेट था। इसके अलावा हम देखते हैं कि वो इसके स्पिरिचुअल फर्नेस को भी इसे दे देता है, क्योंकि डीमन ने जिसे डिस्ट्रॉय किया था वह भी डुप्लीकेट ही था। फिर वो गार्डियन उसे कहता है कि यही तो इस स्पिरिचुअल फर्नेस की एबिलिटी है, क्योंकि वो बिल्कुल अपने यूजर के जैसे डुप्लीकेट को क्रिएट कर सकता है और असल में उसके पास में ओरिजिनल बॉडी के जैसे ही सारी एबिलिटी होगी, लेकिन फिर भी इसका स्पिरिचुअल पावर और ड्यूरेशन उसके ताकत के ऊपर डिपेंड करता है। जिसके बाद हम देखते हैं कि हाओ चेन इस स्पिरिचुअल फर्नेस के लिए उसे thank you कहता है, लेकिन इसी के साथ वो उसे कहता है कि मैंने यहाँ पर अपने बाकी टीममेट्स को भी समन कर लिया है, जिसके वजह से ऐसा करके मैंने यहाँ के रूल को तोड़ दिया है, इसीलिए अगर आप चाहें तो इसके लिए मुझे पनिशमेंट दे सकते हैं, लेकिन मैं चाहता हूँ कि आप इसके लिए मेरे किसी भी टीममेट को कुछ मत करना। अब इसका अगला पार्ट भी कुछ देर में अपलोड हो जाएगा और अगर आपने इसके पिछले एपिसोड को मिस कर दिया हो तो लेफ्ट वाली वीडियो जरूर देख लेना।